यह है आपका अपना चैनल my portal. साथियों, आज बात करते हैं rajyashikshakendra भोपाल के इस आदेश की, जिसके तहत प्राथमिक और माध्यमिक शालाओं में ओलंपियाड और प्रश्नमंच प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाना है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कितने विषय के ओलंपियाड आपको इस सत्र में आयोजित करना है और किस तरह से पंजीयन करेंगे छात्रों का, क्या होगा पैटर्न, किस तरह के प्रश्न पत्र आएंगे और इस तरह की बहुत सारी क्वेरीज आज के इस वीडियो में हमने इकट्ठी करके रखी हुई है। तो जब तक तैयारी करते हैं हम वीडियो दिखाने की, तब तक आपसे अनुरोध है, अगर आपने अभी तक इस चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सत्र बाईस तेईस के आयोजन के संबंध में जो पत्र ज़िलों को प्राप्त हुआ है वो पत्र प्राप्त हुआ था तीन दस को और पत्र क्रमांक था सत्तावन पच्चीस और इसके माध्यम से कहा गया था कि प्रश्न मंच अंग्रेजी, हिंदी, विज्ञान और गणित ओलंपियाड का आयोजन ज़िलों में किया जाना है। आपको हम बता देते हैं कि प्राथमिक विद्यालय में अध्ययनरत जो कक्षा दो से पाँच तक के विद्यार्थी हैं उनके लिए अंग्रेजी ओलंपियाड का आयोजन किया जाएगा और जो माध्यमिक शाला के बच्चे कक्षा छः से आठ तक के हैं उनके लिए प्रश्न मंच क्विज भी होगा, हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित ओलंपियाड का आयोजन भी किया जाएगा। और ये सारी प्रतियोगिताएं निचले लेवल से जिला तक आयोजित होंगी। कैसे होंगी हम आपको विस्तृत रूप से आगे ये भी बताते हैं। सभी तरह का पंजीयन ऑनलाइन होगा, किस तरह से पंजीयन ऑनलाइन होगा इसके निर्देश भी इस पत्र में दिए हुए हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं संभावित तिथियों की कि ये आयोजन किन तिथियों पर किया जाना है। संकुल स्तर पर बीस नवंबर को आयोजन किया जाना है। जिला स्तर पर यही आयोजन होगा अठारह उन्नीस दिसंबर को और राज्य स्तर पर होगा इक्कीस से तेईस जनवरी के मध्य। और अब हम बात करते हैं प्राथमिक स्तर की। अंग्रेजी ओलंपियाड में प्रत्येक शासकीय प्राथमिक विद्यालय कक्षा दो से पाँच तक के प्रत्येक कक्षा के एक एक विद्यार्थी अर्थात एक विद्यालय से चार विद्यार्थी संकुल स्तर की प्रतियोगिता में सहभागिता करेंगे। यानी एक विद्यालय से चार विद्यार्थी संकुल स्तर पर इस प्रतियोगिता में सम्मिलित होंगे। संकुल स्तर पर कक्षा दो एवं तीन के विद्यार्थियों के लिए एक प्रश्न पत्र एवं कक्षा चार और पाँच के विद्यार्थियों के लिए एक प्रश्न पत्र होगा, जिसमें अंग्रेजी भाषा के कुल तीस तीस बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। प्रत्येक संकुल से कक्षा दो एवं तीन में से चार विद्यार्थियों तथा कक्षा चार, कक्षा पाँच में से चार विद्यार्थियों अर्थात प्रत्येक संकुल से आठ विद्यार्थी जिला स्तर की प्रतियोगिता के लिए चयनित होंगे। जिला स्तर की प्रतियोगिता में एक प्रश्न पत्र होगा जिसमें चालीस चालीस बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। प्रत्येक जिले से कक्षा दो और तीन में से एक विद्यार्थी तथा कक्षा चार और पाँच में से एक विद्यार्थी अर्थात प्रत्येक जिले से दो विद्यार्थियों का चयन राज्य स्तर की प्रतियोगिताओं के लिए किया जाएगा। और इन सभी के लिए जो परीक्षा होगी, जो भी प्रतियोगिता होगी, वो होगी ओ एम आर।
सीट पर। अब हम बात करते हैं माध्यमिक शाला के बच्चों की। प्रत्येक शासकीय माध्यमिक शाला में कक्षा छह से आठ तक अध्ययन करने वाले विद्यार्थियों की सहभागिता निम्नानुसार होगी। और ये जो विवरण है हम आपको ये बता देते हैं। कक्षा छह से आठ का नामांकन अगर एक से बीस तक है तो उस विद्यालय से संकुल पर तीन विद्यार्थी सहभागिता करेंगे। अगर 21 से 40 के बीच नामांकन है तो छह विद्यार्थी सहभागिता करेंगे। इकतालीस से 80 बच्चे अगर किसी माध्यमिक शाला में दर्ज हैं तो उस माध्यमिक शाला से 12 बच्चे संकुल स्तर पर सहभागिता करने उपस्थित होंगे। इक्यासी से डेढ़ सौ छात्र संख्या होने पर 15 बच्चे, एक सौ इक्यावन से 500 होने पर 20 बच्चे और 500 से अधिक नामांकन होने पर 50 बच्चों का लक्ष्य सहभागिता के लिए रखा गया है। संकुल स्तर पर माध्यमिक स्तर के लिए एक ही प्रश्न पत्र होगा जिसमें पाँच खंड होंगे। प्रथम खंड प्रश्न मंच का होगा, द्वितीय खंड हिंदी ओलंपियाड का होगा, तृतीय खंड अंग्रेजी ओलंपियाड का होगा, चतुर्थ खंड विज्ञान ओलंपियाड का होगा और पंचम खंड गणित ओलंपियाड का होगा। यानी प्रत्येक खंड के पृथक पृथक 20-20 प्रश्नों को मिलाकर कुल 100 बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। सभी स्तर की प्रतियोगिता ओएमआर सीट पर होगी। इसके लिए ज़रूरी है कि आप ओएमआर सीट पर प्रश्नों को हल करने की तैयारी अपने विद्यालय में बच्चों से ज़रूर करवाएँ। संकुल स्तर पर प्रत्येक विषय के लिए सर्वाधिक अंकों के आधार पर चार चार विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा, अर्थात एक संकुल से 20 विद्यार्थियों का चयन जिले स्तर पर होगा। इसके बाद लिखा हुआ है, समान अंक प्राप्त होने पर सबसे कम उम्र वाले विद्यार्थी का चयन पहले होगा और उसके बाद बढ़ते क्रम में होगा। जिला स्तर पर आयोजित ओएमआर आधारित प्रतियोगिता के आधार पर हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान ओलंपियाड में पृथक पृथक दो दो विद्यार्थियों का चयन राज्य स्तर के लिए होगा। यानी प्रत्येक जिले से प्रत्येक विषय के लिए दो दो विद्यार्थी राज्य स्तर के लिए चयनित किए जाएंगे। जिला स्तर से प्रश्न मंच प्रतियोगिता में चयनित दो सदस्यों के एक दल का चयन राज्य स्तर के लिए होगा। तो ये तो थी प्रतियोगिता आपको किस तरह से आयोजित करवाई जाना है। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि किस तरह से ये प्रतियोगिता संचालित होगी और इसमें किस किस स्तर से किस किस तरह का योगदान अपेक्षित है। सबसे पहले जिला स्तर से क्या अपेक्षा है उसको भी हम आपको बता देते हैं। लिखा हुआ है, प्रतियोगिता के अनुसार प्राथमिक एवं माध्यमिक विद्यालयों के छात्रों का पंजीयन करवाना है। इसके बाद लिखा हुआ है कि जिले के डाइट से प्रत्येक विषय से संबंधित 100-100 प्रश्न तैयार करवाकर विद्यालय को उपलब्ध करवाना तथा छात्रों को इन प्रश्नों के आधार पर अभ्यास करवाना। कक्षा दो से कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को कक्षा स्तर अनुरूप अंग्रेजी भाषा का अध्यापन करवाकर प्रतियोगिता की तैयारी करवाई जाए। जिला स्तर पर प्राथमिक स्तर की प्रतियोगिता एक दिवस में एवं माध्यमिक स्तर की प्रतियोगिता दो दिवसों में आयोजित होगी। कोई भी विद्यार्थी जिला स्तर से राज्य स्तर के लिए केवल एक प्रतियोगिता के लिए चयनित किया जाएगा। इसका विकल्प विद्यार्थियों से लिखित रूप से प्राप्त किया जाए।
जिला स्तर पर चयनित कोई प्रतिभागी राज्य स्तर पर सहभागिता नहीं करना चाहता है तो उससे लिखित सहमति प्राप्त कर अगले क्रम वाले विद्यार्थियों को अवसर प्रदान किया जाए। एक और निर्देश पत्र में लिखा हुआ है कि जिला स्तर से प्राथमिक स्तर के अंग्रेजी ओलंपियाड में चयनित कक्षा दो एवं तीन से एक तथा कक्षा चार एवं पाँच से एक विद्यार्थी, इस प्रकार कुल दो विद्यार्थियों एवं माध्यमिक स्तर से प्रत्येक विषय प्रश्न मंच, Hindi Olympiad, अंग्रेजी ओलंपियाड, विज्ञान ओलंपियाड एवं गणित ओलंपियाड से दो दो विद्यार्थी, इस प्रकार प्रत्येक जिले से कुल बारह विद्यार्थियों की सूची राज्य बीआरसी प्रधान अध्यापक को उपलब्ध करवाना तथा पोर्टल या ऐप पर अपलोड करवाना है। और ये पत्र जारी हुआ है संचालक rajyashikshakendra भोपाल से। इसमें कुछ विस्तृत निर्देश भी दिए हैं, हम आपको संक्षिप्त में वो भी बता देते हैं। प्रतियोगिता में सहभागिता करने वाले का विवरण कुछ इस तरह से है कि जो प्राथमिक स्तर के बच्चे होंगे, परीक्षा का समय होगा प्रातः ग्यारह बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक, यानी डेढ़ घंटे का पेपर होगा और उसमें तीस तीस वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। इसके बाद जो जिला स्तर पर प्रतियोगिता होगी उस, उसमें चालीस वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे और परीक्षा का समय होगा बारह बजे से डेढ़ बजे तक। अब हम बात करते हैं माध्यमिक स्तर की। माध्यमिक स्तर में जो परीक्षा का समय है वो संकुल स्तर पर होगा ग्यारह बजे से डेढ़ बजे तक। इसके बाद जो जिला स्तर पर समय है वो है डेढ़ घंटे का समय है, यानी प्रथम दिवस जब प्रश्न मंच होगा तो उसका समय सुबह साढ़े दस से बारह होगा। Hindi Olympiad के लिए बारह बजकर पैंतालीस मिनट से दो बजकर पंद्रह मिनट तक, अंग्रेजी ओलंपियाड के लिए तीन बजे से साढ़े चार बजे तक होगा। द्वितीय दिवस विज्ञान ओलंपियाड प्रतियोगिता होगी, वो होगी साढ़े दस से बारह बजे तक। गणित ओलंपियाड प्रतियोगिता होगी एक से ढाई बजे तक। तो ये तो थे प्राथमिक और माध्यमिक शाला के बच्चों के लिए ओलंपियाड के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश। उम्मीद है आप इनको समझ गए होंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.